हेलो फ्रेंड असलाम अलेकूं वेलकम टू माई चैनल तो आप लोग कैसे हो उमीद करती हूं कि आप बहुत करियर से होगे और मैंने पिछला व्लॉग डाला तो आप लोगोंने बहुत पसंद किया काफी प्यारे पैसे कमेंट्स किये मुझे बहुत अच्छा लगा तो फ्रे से देख रहे हों करें लाइक तो फ्रेंड आप लोग मेरे चैनल को देख रहे हैं पसंद कर रहे हैं काफी पैसे कमेंट्स करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगा तो आज मैं यह कहना चाहूंगी कि बाइस साल का सफर कैसा रहा मेरी शादी का और प्लीज वीडियो को बाइस साल में मैं इस ट्रीच कैस चार साल में चार्वा साल का सफर उसमें बहुत जबर्दस परेशानיות कर रहा बहुत मुशकिले आई बहुत मूसीबत आई और बहुत परेशानיות को ढ़णा पड़ा तो जो लोग बच्चिया शादी करके लड़के जाती हैं तो उन्हें भी नई नई हुई है तो मैं इतना कहना चाहूंगी कि आप जब जाते हैं नए नए होके नया आपका दिन होता है नए लोग होते हैं तो वो लोग शुरू शुरू में कुछ लोग बहुत अच्छे होते हैं जो अपनी बहुत ज्यादा प्यार करते हैं लेकिन कुछ लोग ऐस से होते हैं शादी होने के बाद कुछ 10-15 महेने के बाद इतनी परेशानिया देते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती हूं तो बिल्कुल घबराने की बात नहीं अगर वो लोग अपने आपके साथ प्यार से मुहबबस से रह रहें तो आप भी उनके साथ प्यार मुहबबस से र अगर आपको लोग परेशान करें तो बिल्कुल चुप नहीं बैटना उनको मुह तोड़ जवाब देना अगर आप पहली टाइम में आपने अपनी जबान को बंद कर लिया कुछ नहीं कोगे तो यह याद रखना कि आगे आपको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ सकत है तो बिल्कुल इस बात का खास क्या रखने कि कुईूकर शुरुष्व्य में जब जब कोई कर् landlord जाता थी है तो घर वाले जो होते हैं फैमिली वाले तो उसे परेशान भी करते हैं उसे हर चीज में दबाने के लिए देकते हैं तो ऐसा करते हैं और ज़्यादा सज्याद करें अगर परेशान कर रहे हैं तो उनको मुह तोड़ जवाब दें चाहे वो बड़ा हो या चोटा हो अगर आप चुप बैटेंगे तो आपको और ज्यादा परेशान किया जाएगा और जिन लोगों की नई नी शादी हुई है तो वो लोग के लिए बहुत यूसफुल ये बाते हैं तो वो जरूर मेरे वीडियो का देखे अगर आप लोग वीडियो को जो भी देख रहे हैं वो लो बाऊब के बारे में लेकिन यहां पर मैं यह जरूर कहूंगी कैई इस जगा पर बिङक चुप रहने की जरूरत नहीं है जरूरत पड़ें तो आप लड़ जाए कि जो है अगर आप फर्स टाइम में चुप बैढ़ जाओगे तो यह सोचे ना कि आगे आपको बहुत दुप भरे दिन देखने पड़ सकते हैं बिल्कुल मुह तोड़ जवाब दे अगर आपके साथ अच्छी रहते हैं तो बिल्कुल आप उनके साथ अच्छा रहें से उनके साथ रहें प्यार मुबबत से रहें लेकिन अगर परेशान करें बहुत दुप दें बहुत ज्यादा तकलीफ दें तो बिल्कुल चुपना बैटें अगर आप पहली बार में ही चुप बैढ़ गए तो आगे आपको जिल्दगी पर दुख जेलना पड़ सकता है औ और अगर आपका अलग होने से ही प्यार मुबद बढ़ना रहेगा क्योंकि अलग हो जाएंगे तो फिर भी प्यार मुबद बना रहे तो लेकिन साथ में रहने से बिल्कुल प्यार मुबद बनता नहीं बहुत मुश्किले आती हैं और बहुत जगड़े होते हैं बहुत जो नई लड़कियां होती हैं उनको बहुत कुछ देखना पड़ सकता है और बहुत कुछ जेलना पड़ सकता अगर समझदार है तो फर्स टाइम में ही आप लोग चुपना बैटें और मुह तोड़ जवाब दें जबी आपको कामियाभी मिलेगी नहीं तो जिंदगी भर का दुख जेलना पड़ेगा तो इससे बैतर है आप समझदारी से काम ले और अगर अच्छे हैं तो प्यार मुबबस से रहें तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगी फ्रेंट आप मेरे चैनल को देख रहे हैं पसंद कर रहे हैं काफी पहरे बहां से कमेंट्स करते हैं मुझे ब बहुत कुछ कर्स चुका होता है इंसान तो इंसान बहुत समझदार हो जाता है तो बाहर निकलने के बाद खुद बखुद इंसान को तरक्की मिल जाती है तरक्की में कोई कमी नहीं होती है क्यूंकि अगर हम मेनस से और दिमाग से काम लेंगे तो हम तरक्की कर सकते हैं ले आपने परिवार को अच्छे से ही रहें लेकिन अगर परिशान कर रहें फिर मैं वही कहना चाहूंगी अगर परिशान कर रहें तो चुप ना बैठें तो बस इतना ही कहना चाहूंगी आप मेरे इस वीडियो को शेर करें और अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब अप्रियाश से हो उमीद करती हूं कि आप लोग बहुत खरीयस से होगे तो आज है हमारी शादी की अनिविरसरी और मैं इने बनाया है केक और हमारे बच्चे भी आपके सामने आए हैं तो चलिए आप लोग इनसे कुछ बाते कर लीजिए और यह आप लोग इसे कुछ कहना च बशड़ कर देना और आज 27 ओक्टूबर है 27 ओक्टूबर है यह राद का बोग है यह अभी रात पो शूट कर दे है रहा हम लोग आपको कर दिया परसमें व्लोग मिल जाएगा चैनल में और 17 साल नहीं तो 22 साल हो चुके हैं 22 एर्स कंप्रिट हो चुके हैं तो यह हम लोग का व्लोग स्पेशल है इसलिए मेरे बच्चे भी आये हैं आप लोगे सामने तो आप लोगों से सब कह रहे हैं तो आप चलिए हमने आज केक बनाया है और खाशट आप लोगों के लिए इसलिए केग बनाया है तो आप भी हमारे केग को इंजाय करिए तो चलिए मिलते हैं आप से पांच मिनटिो प्रच्पोन जाल रहा होगा हुँ भूगा। तो आप लोग को ये केक अगर होते तो ज़रूर इंजाय करते लेकिन बहुत अच्छा केक बनाए मैंने बनाया है तो बच्चों को बहुत पसंद आया है केक ये अगर आपको हमारा व्लोग पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना और लाइक जरूर आपड़ करना और अपनी फैमली और शेयर करिये हमारे व्लोग को और व्लोग में बने रही है आगे भी मैंने बहुत कुल दिखाया हुआ है चलिए व्लोग कर देते है स्न हो को को कोी जरूर कर भी जरूर कर अ है तोर व्लोग कर दोकी जरूर कर दोताओ कर अभी मिद्थचा झाल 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 झाल